दोस्तों स्वागत है आप सबका India number Fantasy Cricket Guru YouTube channel पर। गाइस आज पाकिस्तान और बांग्लादेश के बीच में चल रही टी ट्वेंटी सीरीज का सेकंड टी ट्वेंटी मैच दोपहर को डेढ़ बजे खेला जाएगा। तो यहां पर इस वीडियो में इस मैच के बारे में बात करेंगे कि जब दोनों ही टीमें इस मैच को खेलने के लिए मैदान में उतरेंगी तो आज कौन सी टीम इस मैच को जीतने वाली है और साथ ही साथ हमारी फैंटेसी की टीम में किस किस प्लेयर का होना चाहिए जिससे कि इस मैच में एक अच्छी टीम बना करके लाखों रुपए हम आसानी के साथ जीत सकें। आपको बताएं कि पाकिस्तान की टीम अभी सेमीफाइनल खेल के आ रही है वर्ल्ड कप में और बांग्लादेश की टीम बहुत ही पूरी तरीके से हार के आ रही है। लेकिन एक चीज मैं आपको बता दूं, बांग्लादेश की टीम जब जब अपने ग्राउंड पर खेलती है, खासतौर पर ढाका में, किसी भी टीम को आसानी के साथ हरा देती है। अभी वर्ल्ड कप से पहले आपने देखा होगा इन्होंने ऑस्ट्रेलिया को हरा के भगाया, इन्होंने न्यूजीलैंड को हरा के भगाया और दोनों ही टीमों ने वर्ल्ड कप में फाइनल मैच खेला। आप सोच सकते हो कितनी मजबूत टीम होती है अपने ग्राउंड पर। और इन्होंने इसी सीरीज के पहले टी ट्वेंटी मैच में पाकिस्तान को लगभग हरा दिया था। आप पिछले मैच का स्कोर कार्ड देखोगे आपको समझ में आ जाएगा। तो यहां पर मैं दोनों ही टीम्स के बारे में डिटेल में बात करने वाला हूं। एक एक चीज मैं आपको बताऊंगा कि कौन कौन से प्लेयर हैं जो इस मैच में परफॉर्म करेंगे, कौन कौन से प्लेयर हैं जो इस मैच में रन बनाएंगे, कौन कौन से प्लेयर हैं जो इस मैच में विकेट लेंगे। बस अगर आपने इस मैच में जीतना है तो छोटा सा काम करना होगा। ये वीडियो लगभग पंद्रह मिनट का वीडियो है, आप शांति के साथ ध्यान लगा के पूरा वीडियो देख लीजिएगा। अगर आपने पूरा वीडियो देख लिया तो फिर आपकी अच्छी टीम बनने से कोई नहीं रोक सकता। और हम सभी अच्छी टीम बना करके अच्छा विन करना चाहते हैं, तो उम्मीद करता हूं आप पूरा वीडियो जरूर देखेंगे। और गाइज आपको बताया अभी टॉस नहीं हुआ है, अभी प्लेइंग इलेवन नहीं आई है, अभी पिच के बारे में भी फाइनल रिपोर्ट नहीं है कि कौन सी वाली पिच पे मैच होगा। तो ये सारी चीजें पता चलेंगी मैच से पहले टॉस के टाइम पर। और टॉस के टाइम पर जो मेरी टीम होती है, जिस टीम के साथ हम सब लोग खेलते हैं, जिस टीम के साथ एफसीजी फैमिली खेलती है, जिस टीम के साथ हम रोजाना लाखों रुपए का प्रॉफिट कमाते हैं, वो टीम आपको सिर्फ और सिर्फ Telegram पर मिलेगी। अब Telegram क्या है? तो भाई Telegram ज्वाइन करना जरूरी है अगर आप फैंटेसी खेल रहे हो। उसका तरीका क्या है, एकदम सिंपल है। आप इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक पूरा देख लीजिए, उसके बाद इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या comment सेक्शन में जाइएगा, आपको वहां पर Telegram का लिंक मिल जाएगा। आप उस लिंक से जाकर के सीधा Telegram ज्वाइन कर लोगे। Fantasy cricket Guru, fantasy cricket Guru verified Telegram channel है, छह लाख पच्चीस हजार लोगों ने पहले ज्वाइन कर रखा है। तो आप भी जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा, आप भी जाकर विन कर लीजिएगा। तो उम्मीद करता हूं आप जरूर जाकर Telegram ज्वाइन करेंगे। अब गाइस बात कर लेते हैं मैच के बारे में। तो इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, आपको बता दूं इंडिया की जो फुटबॉल लीग है वो स्टार्ट हो चुकी है। और भाई अगर आपको फुटबॉल में पैसा कमाना है, क्योंकि फुटबॉल में पैसा कमाना बहुत आसान होता है, आपको पता है क्रिकेट के बारे में हर किसी को नॉलेज होती है, हर एक अच्छी टीम बना लेता है, लेकिन फुटबॉल के बारे में उतनी ज़्यादा नॉलेज किसी को नहीं होती। अगर आप फुटबॉल के बारे में अच्छा जानते हैं तो आप ढेर सारा पैसा फुटबॉल में कमा सकते हो, और खासतौर पे प्लेयर स्पॉट पे। देखिए प्लेयर स्पॉट ने फुटबॉल के लिए लीडर बोर्ड लॉन्च किया है। अगर आप फुटबॉल खेलते हो प्लेयर स्पॉट में तो बहुत सारा पैसा लीग आप विन करके तो जीत ही लोगे, बाकी अगर आप लीडर बोर्ड में टॉप करते हो तो आपको यहाँ पर ढेर सारा पैसा फ्री मिल जाएगा।
ये तो हो गई फुटबॉल की बात, बाकी इसके अलावा प्लेयर स्पॉट पर खेलने के और कितने फायदे हैं। आपको यहाँ पर player spot minimum entry fees में खिलाता है, चाहे क्रिकेट हो, चाहे फुटबॉल हो, चाहे कोई भी गेम हो। जहां पर Dream11 पंद्रह परसेंट ज़्यादा चार्ज करता है किसी भी लीग को ज्वाइन करने के लिए, वहां पर आपको प्लेयर स्पॉट हर लीग में लगभग पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट देता है। मतलब अगर आपने हज़ार रुपए की लीग ज्वाइन करी तो वही अगर आप Dream11 पर हज़ार रुपये लगाते हो तो आपके हज़ार जाएंगे, अगर वही लीग आप प्लेयर स्पॉट पर ज्वाइन करोगे तो आपको डेढ़ सौ रुपये का फ्री में फायदा हो जाएगा। और क्या चाहिए भाई, फायदा ही चाहिए ना, फायदे के लिए तो हम खेल रहे हैं कि जीत करके हमारा फायदा हो। तो लीग ज्वाइन करके अगर फायदा हो रहा है तो कौन सी बुरी बात है, ठीक है। और इसके अलावा आप प्लेयर स्पॉट पर गेम्स खेल करके बहुत सारा पैसा कमा सकते हो। मैंने पिछले छह महीने में लगभग तीन करोड़ रुपए सिर्फ गेम खेल कर कमाए हैं। आप यहाँ पर लूडो खेल सकते हो, लूडो के तो सभी एक्सपर्ट होते हैं ना, तो आप जाकर के लूडो यहाँ पर खेल सकते हो, आप कैरम खेल सकते हो, आप क्रिकेट खेल सकते हो, क्रिकेट के गेम में भी सभी एक्सपर्ट होते हैं। तो एक बार जाकर ट्राई करिएगा। अब प्लेयर स्पॉट डाउनलोड करने के लिए क्या करना होगा, उसके लिए भी आपको Telegram ज्वाइन करना है, क्योंकि प्लेयर स्पॉट का लिंक जो है मैं Telegram पर मैंने डाल रखा है, आप जाकर के वहां से लिंक ले लीजिएगा, ठीक है। तो पहले Telegram ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में, उसके बाद Telegram से प्लेयर स्पॉट जाकर के साइन अप कर लीजिएगा। अब गाइस बात कर रहे थे ग्राउंड के बारे में, मैं आपको बताया था कि ढाका के ग्राउंड है और यहाँ पर बांग्लादेश बहुत हावी होता है किसी भी टीम के ऊपर, लेकिन पाकिस्तान के ऊपर थोड़ा कम हावी है। वो इसलिए ये स्पिन फ्रेंडली पिच है भाई, एक तरह से आप लगा लो कि यहाँ पर बैट्समैन इतना ज्यादा स्ट्रगल करते हैं, आपने ऑस्ट्रेलिया की सीरीज में देखा होगा, लेकिन पाकिस्तान, भारत और बांग्लादेश ये तीनों स्पिन पे खेलना अच्छा खासा इनको जानते हैं, ठीक है। तो पाकिस्तान थोड़ा सा यहाँ पर इसीलिए अच्छा मुकाबला कर रहा है क्योंकि पाकिस्तान भी अच्छा खासा स्पिनर रखता है और वो अच्छा खासा खेलता भी है। तो ये जो ग्राउंड है यहाँ पर स्पिनर एंजॉय करेंगे। पिछले मैच में आपने देखा काफ़ी अच्छी बॉलिंग कराई थी स्पिनर्स ने, आज भी उम्मीद वैसी ही है। और यहाँ पर मेरे हिसाब से 140 130 के आसपास एक बार फिर से टोटल बनना चाहिए, चाहे पाकिस्तान पहले बैटिंग करे चाहे बांग्लादेश। हाँ, अगर पाकिस्तान का टॉप ऑर्डर खासतौर पे ओपनर्स जल्दी आउट नहीं होते हैं तो फिर स्कोर 160 150 के आसपास भी जा सकता है। बाकी चांसेस यही है कि 140 के आसपास ही स्कोर रहेगा। अब गाइस बात करें हम यहाँ पर जो पिछले मैचेस खेले गए हैं, यहाँ से आपको थोड़ा सा अंदाजा होगा। पिछले मैच में बांग्लादेश की टीम ने 127 बनाया जिसको पाकिस्तान की टीम ने चेज कर लिया। उसके पहले न्यूजीलैंड की टीम ने 161 बनाया जिसको न्यूजीलैंड ने 27 रन से जीत लिया। ये एकमात्र मैच था जिसमें 150 के ऊपर बनाए। बाकी आप देखिए 127, तिरानवे, न्यूजीलैंड की टीम तिरानवे पे ऑल आउट, और यहाँ पर आप देखोगे न्यूजीलैंड की टीम सिर्फ 128 बना पाई। तो अंदाजा लगा सकते हो कि यहाँ पर बॉलर्स कितना हावी होते हैं, ठीक है, बैट्समैन के ऊपर। अब जो पिछले मैच में विकेट गिरे हैं, स्पिनर्स कितने ज्यादा हावी हैं। आप अभी तक जितने वीडियो देखते होंगे उसमें हर एक में देखते होंगे कि पेसर को 34 मिले, स्पिनर्स को 18 मिले, लेकिन यहाँ पर उल्टा है, पेसर्स को पिछले चार मैचों में 18 विकेट मिले, स्पिनर्स को 34 मिले हैं।
अब आप देख लीजिएगा कि आपने स्पिनर्स टीम में रखने हैं या पेसर टीम में रखने हैं, ठीक है। बाकी जो हेड टू हेड की बात करें तो बांग्लादेश की टीम ने चौदह में सिर्फ दो ही मैच जीते पाकिस्तान से। अब आगे हम देखेंगे लास्ट के चार मैच, तो लास्ट के चार मैच पाकिस्तान ने वन साइड विन किए बांग्लादेश से। अभी लास्ट के चार मैचों में बांग्लादेश की तरफ से किसने परफॉर्मेंस किया है, पाकिस्तान की तरफ से किसने परफॉर्मेंस किया है, ये देख लेते हैं ताकि आपको एक अच्छी टीम बनाने में आसानी हो जाए। अगर हम पाकिस्तान की तरफ से बात करें तो आप देखोगे आपके जो शदाब हैं, शदाब यहाँ पर आपके एक विकेट निकाल रहे हैं, इक्कीस रन बना रहे हैं। शादाब आपके यहाँ पर एक विकेट निकाल रहे हैं, शादाब यहाँ पर आपके एक विकेट निकाल रहे हैं। मतलब शादाब आपको हर मैच में परफॉर्मेंस करके देंगे। और आपको मैंने बताया कि पिच जो है स्पिन फ्रेंडली है, तो ऑब्वियस बात है एक आध विकेट एक्स्ट्रा यहाँ पर आपको मिल सकता है, ठीक है। उसके अलावा आपके जो हसन है, हसन ने लास्ट मैच में काफी अच्छा परफॉर्मेंस किया था, ठीक है, तीन विकेट निकाले थे। और रऊफ को, जो कि वर्ल्ड कप में अच्छी बॉलिंग करा रहे थे, एक भी विकेट नहीं मिला था, लेकिन रऊफ हमेशा कामयाब बॉलर हुए हैं बांग्लादेश के अगेंस्ट, ठीक है। जब जब इन्होंने खेला है, दो मैचों में आप देख रहे हो दो विकेट निकाले हैं। तो ये कुछ बॉलर्स हैं जो पाकिस्तान की तरफ से ठीक ठाक बॉलिंग करा लेते हैं। इनमें शाहीन आफरीदी भी है और शाहीन आफरीदी स्क्वाड में है, बट लास्ट मैच खेला नहीं था। अगर खेलते हैं तो ये सबसे इंपॉर्टेंट बॉलर होंगे, ठीक है। अब हम बैटिंग अगर देखें तो बैटिंग में आपको रेगुलर परफॉर्मेंस करता हुआ कोई भी नहीं दिखेगा। मलिक ने यहाँ पर जरूर अट्ठावन बनाए, यहाँ पर पंद्रह, तो क्या मानो आप, ठीक है। तो तीनों मैचेस में अलग अलग पाकिस्तान की तरफ से आपको बैट्समैन परफॉर्म करते हुए दिख रहे हैं, फखर, बाबर और मलिक। लेकिन जिस तरह का पाकिस्तान की टीम का इस वक्त बैटिंग ऑर्डर है, मैं कह सकता हूं कि जो पाकिस्तान के टॉप थ्री हैं इनमें से कोई एक बैट्समैन होगा जो हाफ सेंचुरी बनाएगा और बाकी दो बैट्समैन बीस पच्चीस तीस रन बना सकते हैं। मिडिल ऑर्डर में जिसका हाथ चल गया वो ठीक ठाक स्कोर कर जाएगा। अब अगर हम बांग्लादेश की तरफ से बात करें, आफिफ ने पिछले मैच में छत्तीस बनाए, आफिफ ने उसके पहले इक्कीस बनाए, ठीक है। तो ये आफिफ का परफॉर्मेंस रहा है। बाकी उसके अलावा महमूदुल्लाह आप देखोगे यहाँ पर कुछ भी नहीं है, बारह बना रहे हैं, लेकिन इस मैच में आप देखोगे इसमें उन्नीस बना के नॉट आउट, स्कोर कुछ भी नहीं है बट नॉट आउट है। अब देख रहे हो कोई भी रन नहीं बना रहा, ना पाकिस्तान की तरफ से बना रहा है ना बांग्लादेश की तरफ से बना रहा है, जो भी है वो बॉलर्स ही कर रहे हैं। तो इस मैच में मुझे उम्मीद है कि बॉलर्स ही हावी रहेंगे, फिर भी हमें तीन बैट्समैन तो लेने ही पड़ेंगे, ठीक है। अब आगे हम बात कर लेते हैं यहाँ पर मैच प्रिडिक्शन के बारे में। बांग्लादेश हालांकि अच्छा खेलता है ढाका में, लेकिन पाकिस्तान की टीम के पास भी एक जो बांग्लादेश की स्पिन है उसका तोड़ है, उसके ओपनर्स अच्छा खेल लेते हैं, उसका मिडिल ऑर्डर भी ठीक खेल लेता है स्पिन को। तो मेरे हिसाब से पाकिस्तान के अस्सी परसेंट चांस होंगे, बांग्लादेश के बीस परसेंट चांस होंगे। अब गाइस आगे आपका फ्री गिव क्वेश्चन। आपको पता है कि मैं आपसे वीडियो में दो सिंपल सिंपल क्वेश्चन पूछता हूँ, अगर आपने दोनों क्वेश्चन का सही सही आंसर कर दिया तो आपको फ्री में ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज मिल जाएंगे। पहला क्वेश्चन क्या है कि आज मोहम्मद रिजवान पाकिस्तान के विकेट कीपर कितने रन बनाएंगे और उनको आउट कौन करेगा। अब आपको जो भी लगता है कि भाई ये इतना बनाएगा, इसको ये आउट कर सकता है, ठीक है, वो आप comment सेक्शन में बता दीजिएगा। लेकिन पहले दूसरा क्वेश्चन सुनने के बाद दोनों क्वेश्चंस का आपने एक ही comment में प्रेडिक्शन करना है, एक ही comment में आंसर करना है और साथ में ये हैशटैग यूज करना है अपने comment में। अगर आपका सही प्रेडिक्शन हुआ, सही आंसर हुआ तो आपको फ्री में ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज मिल जाएंगे। अब गाइस हम प्लेइंग इलेवन की बात करें तो पाकिस्तान की टीम ने थोड़ी सी अलग सी प्लेइंग इलेवन लास्ट मैच में उतारी थी।
मोहम्मद रिजवान, बाबर आजम दोनों जो इनके ओपनर्स हैं दोनों थे, फ़खर ज़मान भी थे। इन्होंने चौथे नंबर का बैट्समैन चेंज कर दिया, हफीज़ को स्क्वाड से बाहर कर दिया जो कि अभी टी टेन खेल रहे हैं, हैदर अली को लेके आए, हैदर अली पहला मैच खेले फ्लॉप रहे, शोएब मलिक अपनी जगह पर खेल रहे हैं, खुशदिल शाह को लेके आए हैं, खुशदिल शाह आप देख रहे हो यहाँ पर, उसके बाद मोहम्मद नवाज़ हैं, शादाब खान हैं, हसन अली हैं और हारिस रऊफ़ हैं, वसीम जूनियर हैं, ठीक है। यहाँ पर ये फोटो मेरे पास शायद नहीं थी, इस वजह से मैंने लगाया नहीं, ठीक है। तो इसमें चेंज कितने सारे हुए वर्ल्ड कप की जो प्लेइंग इलेवन थी उसमें, यहाँ पर एक तो हैदर अली आए आपके हफीज़ की जगह पर, एक खुशदिल शाह आए आपके आसिफ की जगह पर, शाहीन अफरीदी खे स्क्वाड में है बट शाहीन अफरीदी की जगह पर इन्होंने वसीम जूनियर को खिलाया है, ठीक है। और इसके अलावा आप देख रहे हो मोहम्मद नवाज आए हैं आपके इमाद वसीम की जगह पर। तो चार चेंजेस पाकिस्तान की टीम ने करे हैं अपने वर्ल्ड कप की प्लेइंग इलेवन से, ठीक है। और अगर आप चेंज जो किए हैं पाकिस्तान में तो उसमें जूनियर ने अच्छा परफॉर्मेंस किया है, उसमें मोहम्मद मोहम्मद नवाज ने अच्छा परफॉर्मेंस किया है, बाकी खुशदिल शाह ने भी अच्छा परफॉर्मेंस किया था, एक हैदर अली है जो फ्लॉप रहे हैं, ठीक है। अब इस मैच में अगर आपको ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो आप हैदर अली को ट्राई कर सकते हो, हालांकि Haider Ali hit and miss type के प्लेयर हैं, या तो मारेंगे या आउट होंगे, ठीक है। बट इस ग्राउंड पर थोड़ा सा जो टेक्निकली अच्छा खेलते हैं वो बैट्समैन ज़्यादा कामयाब होते हैं। अब अगर आप पाकिस्तान के प्लेयर्स का परफॉर्मेंस देखो ढाका में शेर बंगला स्टेडियम में और रिसेंट का परफॉर्मेंस, तो इसमें जो आपके मोहम्मद रिजवान है रिसेंट तो अच्छा है बट इस ग्राउंड पर फ्लॉप है। आपके बाबर आजम रिसेंट अच्छा है बट इस ग्राउंड पर फ्लॉप है। फ़खर जमान ने एक ही मैच खेला उसमें चौंतीस बनाए, ठीक है। उसके अलावा हैदर अली ने एक ही मैच खेला उसमें जीरो फ्लॉप रहे। तो ये चीज़ आप देखिएगा, मोहम्मद रिजवान, बाबर आजम, अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो यहाँ से आप इन दोनों को ड्रॉप कर सकते हो, या दोनों को ड्रॉप करना तो रिस्क होगा, आप किसी एक को ड्रॉप कर सकते हो। और उसके अलावा आप आगे देखेंगे शोएब मलिक, शोएब मलिक का परफॉर्मेंस इस ग्राउंड पर काफ़ी अच्छा होता है और रिसेंट फॉर्म भी इनका अच्छा है, तो शोएब मलिक को आप ले सकते हो ग्रैंड लीग की टीम में भी, स्मॉल लीग की टीम में भी। आप ये मत सोचना कि यार शोएब मलिक तो चौथे पांचवें नंबर का बैट्समैन है, इसकी तो बैटिंग नहीं आएगी। इस ग्राउंड पर किसी भी बैट्समैन की बैटिंग आ सकती है और अगर पाकिस्तान पहले बैटिंग करता है तो जरूरी है कि शोएब मलिक की बैटिंग आएगी, ठीक है। उसके बाद शादाब खान है, शादाब खान का परफॉर्मेंस इस ग्राउंड पर बहुत अच्छा है, चौंसठ रन दो विकेट, इक्कीस रन एक विकेट, एक विकेट, सोलह रन एक विकेट, इकतीस रन दो विकेट। कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए भी बहुत अच्छी चॉइस है आपके लिए शादाब खान इस मैच में। अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो शादाब खान को ऐसे कैप्टन वाइस कैप्टन टीम में ट्राई कर सकते हो। हसन अली का इस ग्राउंड पर देखिए परफॉर्मेंस, रिसेंट फॉर्म चाहे कुछ भी हो बट हसन अली इस ग्राउंड पर कैसा परफॉर्मेंस करते हैं, ये इनके पिछले मैचों की परफॉर्मेंस है और जो लास्ट मैच खेला उसमें भी तीन विकेट निकाल दिए। तो हसन अली, शादाब खान, शोएब मलिक की तीन सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर होते हैं इस ग्राउंड पर। बाकी उसके अलावा हारिस रऊफ एक ही मैच खेला उसमें जीरो विकेट, लेकिन उसके पहले वर्ल्ड कप में अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे थे। अब उसके आगे अब देख शाहीन अफरीदी खेला नहीं इन्होंने लास्ट मैच और पहली बार खेलेंगे, अगर खेलेंगे तो इस मैच में। मोहम्मद नवाज, इनका परफॉर्मेंस भी वैसे ही होता है जैसे शादाब खान का होता है इस ग्राउंड पर, अट्ठारह रन एक विकेट, इकतालीस रन एक विकेट, चौदह रन दो विकेट, चौंतीस रन एक विकेट, चौवन रन दो विकेट। बहुत अच्छा ऑलराउंडर के तौर पर परफॉर्मेंस करते हैं और लास्ट मैच में भी इन्होंने अच्छा खासा किया था। उसके बाद मोहम्मद वसीम जूनियर लास्ट मैच में दो विकेट निकाले और इस ग्राउंड पर एक ही मैच खेला लास्ट वाला, और खुशदिल शाह ने लास्ट मैच खेला चौंतीस बनाए। अब उसके अलावा अगर आप देखो यहाँ पर ये सारी चीज़ें हम डिस्कस कर चुके हैं, तो इसमें टाइम वेस्ट करेंगे नहीं। आगे चल लेते हैं सीधा बांग्लादेश की प्लेइंग इलेवन पे। तो बांग्लादेश की प्लेइंग इलेवन अगर आप देखो तो यहां पर आप पाओगे मोहम्मद नईम और सैफ हसन ओपनिंग करेंगे। सैफ हसन आपको एक नया चेहरा दिख रहा है, बट सैफ हसन एक बहुत ही टैलेंटेड बैट्समैन है, ठीक है। अगर आप कुछ अलग करना चाहते हो, ग्रैंड लीग में आप जीतना चाहते हो, तो सैफ हसन को अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो नईम को ड्रॉप करते हुए, ये बात आप याद रखना। उसके बाद हसन संतो हैं, और संतो का भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस होता है, लास्ट मैच में उन्होंने ठीक ठाक स्कोर किया था। और उसके अलावा अमीरुल इस्लाम है, अमीरुल इस्लाम को यहाँ पर मैंने चौथे नंबर पर डाला हुआ है, बट ये बैटिंग करेंगे यहाँ पर आफिफ हुसैन की जगह पर। आफिफ हुसैन आएंगे यहाँ पर बैटिंग करने, तो आप इन दोनों को स्विच कर दीजिएगा, ठीक है, बैटिंग ऑर्डर में। उसके बाद महमूदुल्लाह है, आपके नूरुल हसन है, और फिर यहाँ पर आफिफ हुसैन है, मेहदी हसन है, तस्कीन अहमद है, और शरीफुल इस्लाम है, मुस्तफिज रहमान है। तो ये बांग्लादेश की प्लेइंग इलेवन इस मैच में होने वाली है। अब इस टीम में से आपकी टीम में कौन कौन प्लेयर होने चाहिए? मेरे हिसाब से आप सैफ हसन या नईम या हुसैन शंतो, ये तीन ऑप्शन आपके पास हैं, ठीक है। आप इन तीन में से किसी एक को ले सकते हो, बट मैं थोड़ा सा रिस्क ले रहा हूं, हालांकि अभी मेरी फाइनल टीम बनी नहीं है, फिलहाल जो मैंने टीम बनाई उसकी बात कर रहा हूं मैं, मैं थोड़ा सा रिस्क लेना चाह रहा हूं। यहां पर आप आफिफ हुसैन को मानिएगा, यहां पर अमीनुल इस्लाम को मानिएगा, ठीक है। तो ये टॉप थ्री को ड्रॉप करके मैं यहाँ पर सीधा सीधा अपनी टीम में आफिफ हुसैन को ले रहा हूँ, उसके बाद महमूदुल्लाह को टीम में ले रहा हूँ। तो टॉप थ्री को ड्रॉप करके मैं यहाँ से टीम अपनी सेलेक्ट कर रहा हूँ। उसके बाद फिर मैं मेहदी हसन को ले रहा हूँ और फिर मैं जाऊंगा आपके मुस्तफिज रहमान के साथ में। तो ये चार प्लेयर मैं यहाँ से पिक कर रहा हूँ। हालांकि मैंने आपको बताया कि जो बांग्लादेश की टीम है वो अपने ग्राउंड में कभी भी कमजोर नहीं होती है, ठीक है। तो आप एक एक्स्ट्रा बैट्समैन इस टीम से पिक कर सकते हो जिसमें आपके मोहम्मद नईम होते हैं, जिन्होंने न्यूजीलैंड के अगेंस्ट अच्छा परफॉर्मेंस किया था, जिन्होंने ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट अच्छा परफॉर्मेंस किया था, हालांकि लास्ट मैच में जरूर फ्लॉप रहे थे। तो आप पांचवें बैट्समैन के लिए मोहम्मद नईम के साथ जा सकते हो, या फिर आप यहां से आफिफ को ड्रॉप करते हुए, क्योंकि आफिफ भी बॉलिंग कराने के चांसेस लगभग ना के बराबर हैं, तो आप आफिफ को ड्रॉप करते हुए आप यहां पर ले सकते हो मोहम्मद नईम को। मोहम्मद नईम अच्छी बैटिंग करते हैं, टैलेंटेड बैट्समैन है। अगर आफिफ बॉलिंग नहीं करा रहे हैं तो फिर फायदा क्या हुआ, ठीक है। तो ये एक चेंज मैं भी कर सकता हूं और आपको भी सजेशन दूंगा कि आप आफिफ की जगह पर सीधा सीधा यहाँ पर ले सकते हो मोहम्मद नईम को। बाकी इसके अलावा अगर आप थोड़ा सा डिफरेंशियल टीम बनाना चाहते हो, थोड़ा अलग करना चाहते हो, तो आपके पास यहाँ पर शरीफ इस्लाम अच्छे ऑप्शन है, तस्कीन अहमद ने लास्ट मैच में इंपॉर्टेंट दो विकेट निकाले थे, ठीक है। तो ये चेंजेस आप कर सकते हो। बाकी देखो, अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो या आप 10 मेंबर, 20 मेंबर, 100 मेंबर की लीग ज्वाइन कर रहे हो, तो उसमें थोड़ा सा अलग तो करना पड़ेगा, ठीक है। अब आगे हम बात कर लेते हैं यहाँ पर जो बांग्लादेश के प्लेयर हैं उनका परफॉर्मेंस हाल ही में कैसा रहा है, इस ग्राउंड पर कैसा रहा है, ठीक है। अब इसमें आप देखोगे जो मोहम्मद नईम है, इस ग्राउंड पर इनका ठीक ठाक इनको स्टार्ट मिलता है, उसको ये कभी कभी कन्वर्ट भी कर देते हैं। लेकिन जो नजमुल हुसैन शांतो हैं, इनका परफॉर्मेंस देखिए आप इस ग्राउंड पर दो बड़ी इनिंग खेली है, तीन एकदम खराब रही हैं। रिसेंट परफॉर्मेंस इनका कुछ खास रहा नहीं है और इन्होंने जो खेला है इंटरनेशनल मैच खेला नहीं है, वो अपने जो लोकल मैच होते हैं ढाका प्रीमियर लीग के, यासिर अली खेले नहीं लास्ट मैच में, महमूदुल्लाह का आप देखोगे इस ग्राउंड पर ठीक ठाक इनका परफॉर्मेंस रहा है, बॉलिंग भी करा लेते हैं, लास्ट मैच में तीन ओवर बॉलिंग कराई थी। अब उसके आगे आप देखेंगे Noor Hasan as a wicket keeper खेल रहे हैं, बट आप अगर इनका इस ग्राउंड पर परफॉर्मेंस देखो तो इतना कुछ खास नहीं है। आप हुसैन का देखोगे, आफिफ हुसैन इस ग्राउंड पर हमेशा परफॉर्मेंस कर लेते हैं। पिछले दो तीन मैच से आप देखोगे छत्तीस बनाए, उसके पहले उनचास रन एक विकेट, ठीक है। तो आफिफ और नईम, इसमें मैं थोड़ा कंफ्यूज हूँ, आपको जो भी लगता है आप comment करके बता दीजिए किसको लेना है। मेहंदी हसन, इनको मैं कभी भी ड्रॉप नहीं करूंगा, ये विकेट कम से कम एक तो निकालते ही निकालते हैं और बैटिंग टाइम पे मिल जाती है तो बैटिंग में भी रन स्कोर कर देते हैं। तस्किन अहमद, देखो तस्किन अहमद ने लास्ट मैच में दो विकेट निकाले, बट तस्किन अहमद कभी भी नहीं लगता कि ये बंदा विकेट लेगा, लेकिन आप इसके ये ग्राउंड की परफॉर्मेंस देखिए तस्कीन अहमद की, एक मैच ऐसा रहा जिसमें विकेट नहीं मिला, बाकी हर मैच में दो विकेट तीन विकेट इन्होंने निकाले हैं। तो अगर बांग्लादेश पहले बॉलिंग कराता है तो तस्कीन को अपनी टीम में चिपका सकते हो पाकिस्तान की तरफ से एक प्लेयर कम करके, ठीक है। अब आगे हम बात कर लेते हैं थोड़ा सा यहाँ पर मुस्तफ़िज़ रहमान, अमीनुल इस्लाम और नसूम अहमद। अमीनुल इस्लाम को लेने का उतना ज़्यादा फायदा नहीं है, ना तो ग्राउंड पर अच्छा है और ना ही इनसे बॉलिंग कराने की उतनी ज़्यादा चांसेस है। मुस्तफ़िज़ रहमान इस ग्राउंड पर काफ़ी अच्छा उनका परफॉर्मेंस रहा, चाहे ऑस्ट्रेलिया हो चाहे न्यूजीलैंड हो। शरीफ इस्लाम का बहुत ही गजब की बॉलिंग रही है इस ग्राउंड पर, आप देख सकते हो इन्होंने हर मैच में एक विकेट दो विकेट निकाले हैं। उसके अलावा नसूम अहमद पिछले मैच में खेले नहीं है, शायद अगर खेलेंगे तो फिर अमीनुल इस्लाम की टीम ड्रॉप करेगी और, और नसूम अहमद का परफॉर्मेंस बहुत ही गजब का रहता है इस ग्राउंड पर, ठीक है। तो ये होगी बात बांग्लादेश के प्लेयर्स के बारे में। सैफ हसन का मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, क्योंकि सैफ हसन को लेकर आप थोड़ा सा कंफ्यूज होंगे कि यार ये नया प्लेयर है, पहली बार देख रहे हैं कैसा खेलता है कैसा नहीं खेलता है। तो जो ढाका प्रीमियर लीग हुई तो इसमें काफ़ी अच्छा इनका परफॉर्मेंस रहा था। और इसके अलावा इस ग्राउंड पर आप देख सकते हो हर मैच में इन्होंने स्कोर किया, पिछले दो मैच अगर आप छोड़ दो तो, तो सैफ हसन एक अच्छे सेफ ऑप्शन है अगर आप लेना चाहते हो मोहम्मद नईम की जगह पर, ठीक है। अब गाइस आगे हम बात कर लेते हैं यहाँ पर आपके सेकंड गिव क्वेश्चन के बारे में। तो सेकंड गिव क्वेश्चन वही है कि आज मैन ऑफ द मैच कौन होगा। दो सिंपल सिंपल क्वेश्चन मैंने आपसे पूछे, आपको करना क्या है, वीडियो को लाइक करना है और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा सब्सक्राइब करना है और सीधा comment सेक्शन में जाकर के आपने दोनों क्वेश्चंस के आंसर कर देने हैं। लेकिन आंसर के पहले आपने अपने उसी comment में ये हैशटैग जैसा लिखा हुआ है वैसे यूज कर लेना है, ठीक है। फ्री में सिर्फ एक comment करने के आपको बीस हजार रुपए मिल रहे हैं। तो उम्मीद करता हूँ सभी लोग इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। अब गाइस बात कर लेते हैं यहाँ पर टीम के बारे में। तो मैंने फिलहाल पाकिस्तान को यहाँ पर फेवरेट माना हुआ है, जैसे कि मैंने बताया भी है कि लगभग 80% चांस है पाकिस्तान के जीतने के। तो पाकिस्तान अगर पहले बॉलिंग कराता है या पहले बैटिंग करता है तो दोनों कंडीशंस में मेरी ये टीम होगी। इधर रिजवान और बाबर आजम मेरे दो ओपनर होंगे, उसके बाद फ़खर ज़मान को भी पिक करूंगा। आप एक काम कर सकते हो, Fakhar Zaman hit and miss type के प्लेयर है, आप फ़खर की जगह पर यहाँ पर मोहम्मद नईम को ले सकते हो। मोहम्मद नईम का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा है इस ग्राउंड पर, ठीक है, चाहे वो न्यूजीलैंड हो चाहे ऑस्ट्रेलिया हो, तो आप यहाँ पर मोहम्मद नईम को ले सकते हो, या आप आफिफ हुसैन को ड्रॉप करके यहाँ पर जैसे मैं आपको बता रहा हूँ कि आप मोहम्मद नईम को ले सकते हो, क्योंकि आफिफ के बॉलिंग कराने के चांस बहुत कम है, इनके पास एक एक्स्ट्रा बॉलर है अमीरुल इस्लाम।
ठीक है। उसके बाद आपके पास मेहंदी हसन है, शादाब खान है, मोहम्मद नवाज हैं और यहाँ से मोहम्मद वसीम जूनियर हैं, हसन अली है, मुस्तफ़िज़ रहमान है। आप एक काम और कर सकते हो, आप वसीम जूनियर की जगह पर हारिस रऊफ़ को ले सकते हो। अब मैंने हारिस रऊफ़ को टीम में नहीं रखा है, उसका रीज़न तो कुछ भी नहीं है, मेरे पास क्रेडिट नहीं मिल रहे थे इस टीम में, क्रेडिट की वजह से मैंने यहाँ पर मोहम्मद वसीम जूनियर को लिया है। अगर टॉस के टाइम पे मुझे क्रेडिट एक्स्ट्रा मिल जाते हैं, मेरे पास क्रेडिट हो जाते हैं कि मैं हारिस रऊफ़ को ले पाऊँ, तो मैं ज़रूर हारिस रऊफ़ को ट्राई करूँगा। तो गाइस फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको मेरी फाइनल टीम चाहिए, जिस टीम के साथ मैं खेल रहा हूँ, जिस टीम के साथ हमारी पूरी एफसीजी फैमिली मेंबर खेल रहे हैं, छः लाख पच्चीस हज़ार लोग खेल रहे हैं, तो आपको एक छोटा सा काम करना होगा। वीडियो को लाइक करिए और उसके बाद डिस्क्रिप्शन में जाइए, comment सेक्शन में जाइए और टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए। एकदम फ्री है भाई टेलीग्राम, ठीक है। लिंक दिया हुआ है, लिंक से जाकर ज्वाइन करेंगे। अगर लिंक से ज्वाइन ना हो पाए तो आप टेलीग्राम पर सर्च करना at the rate F C G official, आपको fantasy cricket guru verified blue tick वाला चैनल मिलेगा, आप ज्वाइन कर लीजिएगा। तो उम्मीद करता हूँ अभी आप जाएंगे टेलीग्राम ज्वाइन करेंगे और वहां पर आपको फ्री में टीम मिलेगी। ना सिर्फ इस मैच की बल्कि जो टी टेन लीग चल रही है अबू धाबी वाली, उसकी भी आपको फ्री टीम मिलेगी टेलीग्राम पर। तो टेलीग्राम ज्वाइन करने के बहुत सारे फायदे हैं। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज लाइक कर दीजिए और सीधा पहुंच जाइए टेलीग्राम पर। तो मिलते हैं टेलीग्राम पर। Best of luck.